एक ऐसी बिमारी जिसमें शरीर के अंदर से आग निकलने लग जाती है और भारत में एक ऐसा सीरेल किलर भी था जिसने अपना नाम गिनिस बुक आफ वल्ल रिकॉर्ड में भी दर्ज करवाया है और एक ऐसा जानवर जिससे शेर भी डड़ता है तो ये लोग इसके साथ क्या कर रहे है ऐसे अमेजिंग फैक्ट देखने लिए बने रहे हैं वीडियो के अंद तक आपको ये तो पता होगा कि वर्ल्ड की सबसे उच्छी बिल्डिंग बुर्ज खलीफा है पर क्या आप ये जानते कि बुर्ज खलीफा में सबसे ज़्यादा फ्लैट्स किसके है अगर आपका जवाब है किसी दुबई के शेक का तो आप बिल्कुली गलत है बुर्ज खलीफा में सबसे ज़्यादा फ्लैट एक इंडियन के है जो केरल से बिलॉंग करते हैं इनके बुर्ज कलीफा में 22 फ्लेट्स हैं इनका कहना है कि अगर उने अच्छी डील मिले तो और भी फ्लेट्स खरीच सकते हैं कि आप जानते कि भारत का सबसे खतरनाक सीरियल किलर कौन था उसका नाम था बहराम सिंग और ये लोगों को मारने के लिए किसी भी हत्यार का यूज नहीं किया करता था ये सिर्फ एक पीले रुमाल से लोगों का दम घोट कर मार दिया करता था और इसने अपनी पूरी लाइफ में 931 लोगों को मारा है कहतने कि इसका नाम गिनेशिवो का वल रिकॉर्ड में भी दर्श जा गया था आपने अकर मारवल मुवीज देखी होंगी तो उसमें विजन नाम के सूपर हीडो को तो जरूर देखा होगा आपने देखा होगा कि विजन के सर पर एक डायमेंड लगा है तो आज मैं आपको असल जिन्दकी के विजन को दिखाने जा रहा हूँ यह है लेल उजी वर्ट यह एक रैपर है इन्होंने सरजरी के जरीए अपने माथे पर पिंक डायमेंड लगाया है जिसका प्राइज है 174 करोड रुपे इन्होंने बताए कि इसके लिए यह 2017 से पैसे जोड रहे है वैसे काफी अजीब शौक है इसमें क्या होता है कि इनसान अपने आप बिना किसी बहारी आग के जलकर राख हो जाता है और कभी-कभी तो उसके हाथ और पैर बच जाते हैं दुनिया में ऐसे दोसों से भी ज़्यादा मामले सामने आये हैं पर अभी तक साइंटिस्ट इसका पता नहीं लगा पाए हैं कि ऐसा क्यूं होता है पर कई लोग इसे पैरनोवल गतिविती बताते हैं क्या आप जानते हैं कि 2015 में एक प्लेइन की एमर्जंसी लैंडनिंग करवानी पड़ी थी दरसल कार्गो प्लेइन में अचानक धुआने की शिकायदारी थी तो प्लेइन की एमर्जंसी लैंडनिंग करवानी पड़ी पर उन्होंने देखा कि आग कहीं तो लगी नहीं है पर बाद में बता चला कि यह कुछ और नहीं प्लेन में बैठे 2186 शीप के लगतार पादनी के जैसे ऐसा हुआ था क्या आप जानते कि हाई ना लकड़ बग्गे जैसा दिखने वाले एक जानवर होता है हाईने इतना खतरनाक जानवर होता है कि शेर और चीते भी से उलज़ते नहीं है इनका जुन्द शेर और चीतों का शिकार कर लेता है और यह कई किलोमीटर तक अपने शिकार का पीछा कर लेते है शेर की बाइट फोर्स 650 पेसा ही होती है और हाईना की bite force 1100 PSI होती है यानि हाईना share से बहुत ज़्यादा तेज काट सकता है बाकी जानवर तो अपने शिकार का मास खाकर हड़ी छोड़ देते हैं पर हाईना अपने शिकार का मास, हड़ी, सिंग, सब कुछ खा जाता है पर इतने खतरनाक जानवर को नाइजीरिया के northern इलाके में पाला जाता है इन्हें वो सड़क पर खेल दिखाने के काम से पालते हैं आपके इसके बारे में क्या कहना है वीडियो ची लेकिते हमें वीडियो के लाइक करें चनल पर नहीं तो चनल को सब्सक्राइब करें, बाई